सुप्रभाद प्यारे बच्चों कैसे हो आप सबी सबने होली ढूलेटी बहुत एंज्वे की होगी ना घर पे रहकर चलिए तो आज स्थोरी पढ़ाई कर लेते हैं आज हिंदी के विशे में हम पढ़ेंगे अगला वर्ण जो आपने देखा था इससे पहले के जो वर्ण हमने स है ना पढ़े थे ना उसके पहले हमने श शलगम का श फिर श शटकोन का श और आज तीसरा है स है ना वर्ण स आज की दिनांग के साथ शुरू करेंगे हम चलिए आज की दिनांग मैंने लिखती है तरजनी से अक्षर को स्परश करके याद करो यह है क्या होता है स है ना अपचितर बताया है उसमें बताया है कि सूरज हमें रोशनी देता है सूरज कहा है सूरज मतलब सन यह रहे सूरज क्या देता है हमें रोश्णी उचाला प्रकाश है ना तो सूरज में यह जो पहला वर्ण है वह देखिए दिख रहा है इसके जैसा बिल्कुल इसके जैसा दिख रहा है यह है स यह है सूरज स से सूरज सूरज हमें रोश्णी देता है है ना चलिए अब देखिए क्या बताया है मैं दिये गए शब्दों में से स पर गोला बनाओ तथा बिंदुओं को जोड़कर स को पूरा करो अरे वा बच्चो आप देख सकते हो यहाँ पर चितर हाँ अब हमें क्या डूनना है यह वाले सब भाई साहब को इसमें से डूनने है तो चलो डूनते हैं यह बकसा है उसमें बहुत सारा गोल्ड है है न हम गोल्ड को कहते है सोना वो नहीं जो हम रात को दिन में सोते हैं उसको नहीं सोना मतलब इंच्विल्री जिससे हम पहनते हैं जिसके गहने पहनते हैं ममी लोग हाँ तो सोना तो यह है स स को पहचाना हमने हाँ अब इसे हम क्या करेंगे इसके उपर गोला बनाएंगे हाँ यह है स स स से सोना अब यह तो सब को ही पता है कि साइकल है है न पर उसका पहला वर्ण देखे किससे शुरू होता है यह स से शुरू होता है तो हम क्या बनाएंगे गोला बनाएंगे उसके बाद अरे वाँ एपल को कहते है हिंदी में सेब क्या कहते हैं सेब सेब नहीं सेब यह भी है स स सेब अब यह चित्र क्या है यह उपर चड़ा उपर चड़ने के लिए काम आती है सेब नहीं कहते है सेब अब यह अब यह सेल्यूट करते हुए भाई साब कौन है सलामी दे रहे है सैनि बहुत अच्छे से पहचाना सैनि क्या है यह सैनिक तो यह अब यह स वर्न चलिए अब यह से लिखना शुरू करते हैं सबसे पहले तो हम शीरो रेखा बनाएंगे हमने रह तो सीखा था है ना रह से हमने शलगम का स्व भी सीखा तो पहले हम रह बनाएंगे है ना रह तो आपने सीख चुके है रह फिर इसको यहां से खीची स्लिपिंग लाइन और इसको जोड़ दी हमने स्टेंडिंग लाइन बना दी यह हमारा सफूर्ण हो गया अब हमें क्या प्रश्ण पुछा है सूरज किस दिशा से उदय होता है मतलब कहां से उगता है सूर्या आपको तो पता ही नहीं होगा उस दिशा को कहते है बच्चो पूर्वदिशा पूर्वदिशा से सूर्या उपता है अब सूरज हमें क्या देता है सूरज हमें रोश्णी देता है उजाला देता है प्रकाश देता है है ना बच्चो तो चलिए अब नेक्स पेज पर देखिए अभ्यास पर आ गए हम अब यहाँ पर भी आज की दिनांक लगाएंगे और देखिए क्या करना है हमें इस अक्षर को लिखो तथा याद करो तो हमने इसके पहले की चित्र में बना था जैसे शीरो रिखा बना कर फिर हमने र बनाया फिर एक स्लिपिंग लाइन कीची और एक स्टेंडिंग लाइन बना दी है ना एक और बार करेंगे हम शीरो रिखा पहले बनाएंगे फिर बनाएंगे पर हमें एक बनानी है एक sleeping line और फिर standing line इस तरह से हम इस sir को पूरा करेंगे यह होता है sir है न sir बोलेंगे क्या बोलेंगे इसे sir इस तरह से इसे आप पूर्णा करोगे आज़ज़ कार्य में अब यह चित्र अरे वा स्माइल करता हुआ सूर्य कितना अच्छा लग रहा है तो सूरज के चित्र में रंग भरो देखे बच्चो इस तरह से रंग भरना उसे काला पिला उसे हरा हरा काला सफेदना बनाना सूरज होता है यलो रंग का और लाइट लाइट आप ओरेंच रंग बर सकते हो तो इसमें अच्छे से पीला कलर भरिये और सूरज से संबन्दी तीन वाक्या सूरज पूरवदिशा से उपता है सूरज हमें रोशनी देता है सूरज को सूरज भी कहते है भानू दिन को रवी भी कहते है है न वह हमारे शरीर को शक्ती प्रदान करता है है ना बच्चो चलिए अब पटाफट आपकी नोटबुक भी निकालिए चलिए मैंने तो मेरी नोटबुक निकाल दी है आप ही अपनी नोटबुक निकालिए बच्चो आज की दिनांक लगा देंगे हम और शुरू करेंगे हमने कौनसा वर्ण पढ़ा तो यहां लिखेंगे उपरवर्ण हमने पढ़ा स कौनसा पढ़ा स एक लाइन चूट जाएगी दूसरी लाइन अब बड़ी लाइन में हमें लिखना है शीरो रिखा बनाएंगे र बनाएंगे फिर क्या करेंगे स्लीपिंग लाइन कहां से यहां से उसे जोड़ेंगे स्टेंडिंग लाइन यह बन गया हमारा स एक और बार स्लीपिंग लाइन बनाएंगे र रत का र बनाया हमने इसे मोड़ना नहीं है इस तरह से र बनाना है हिंदी के जो वर्णा होते हैं बच्चो वो बड़े ही मतलब शार्प होते हैं उसको कहीं मोड़ते नहीं है हम उसे इसी तरह से रखते हैं हाँ न तो चलिए एक और बार ये र बना दिया फिर यहां से हमने खीची स्लीपिंग लाइन और इसे जोड़ दिये स्टेंडिंग लाइन यह बन गया हमारा स स सीरो रिखा बनाएंगे शीरो रिखा के बाद इस तरह से बनाएंगे एक लाइन चोड़ देंगे, दो लाइन, तीन लाइन भी छोड़ कर वापस से लिखेंगे हम, इस तरह से बनाएंगे, फिर स्लिपिंग लाइन, फिर स्टेंडिंग लाइन, इस तरह से बच्चों आप यहाँ पूर्ण पेच पर स बोलते जाएंगे और लिखते जाएंगे, स स से सूरज है ना ससे सूर्य स सडक का स ससे सूर्य सैनिक पढ़ाना हमने बच्चो तो चलिए आज यह घुरू कारिय आज की दिनां के साथ पूर्ण कीजिए अगले तास में फिर भी लेंगे बच्चो ठेक केर धन्यवाद बच्चो